हेलो दोस्तों, मैं अंजलि स्वागत करती हूं आपका क्लास टाइम यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लाइव स्टॉक असिस्टेंट यानी कि पशुधन सहायक सीधी भर्ती के सिलेबस के बारे में। इसके अलावा इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि Exam Pattern क्या रहने वाला है, कितने प्रश्न आएंगे, कितना समय लगेगा और कितने कितने मार्क्स के आएंगे। तो दोस्तों, राजस्थान अधीनस्थ बोर्ड द्वारा 1136 पदों के लिए ये भर्ती घोषित की गई है। तो चलिए इसके सिलेबस की विस्तृत जानकारी देख लेते हैं। तो दोस्तों, वीडियो के एंड तक बने रहे हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में ही बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि भर्तियों से रिलेटेड सभी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, पशुधन सहायक भर्ती परीक्षा के लिए ये सिलेबस मैंने बोर्ड की वेबसाइट से लिया है जो कि बिल्कुल जेन्युइन है। पशुधन सहायक भर्ती का पेपर आपका दो भागों में होगा, जिसमें आपका फर्स्ट भाग में रहेगा सामान्य ज्ञान जीके। जीके में आपका रहेगा राजस्थान का इतिहास, कला व संस्कृति, परंपराएं, विरासत और राजस्थान का भूगोल, राजस्थान की history, art and culture and आपका रहेगा ज्योग्राफी। अभी कितने कितने मार्क्स के होंगे दोस्तों? तो जो ये जीके है वो होगा आपका 40 नंबर का। अब दोस्तों पार्ट बी में आपका रहेगा वेटरिनरी साइंस। दोस्तों वेटरिनरी साइंस ट्वेल्थ के बाद का एक कोर्स होता है, जिसने भी ये कोर्स किया है वो इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल होंगे। तो दोस्तों जो वेटरिनरी साइंस है उसमें आपके टोटल आएंगे 80 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। टोटल अंक आपके होंगे 120 मार्क्स के और टाइमिंग कितना रहेगा दोस्तों आपके पास 2 घंटे का, यानी कि आपको 120 मिनट मिलेंगे। प्रत्येक प्रश्न आपका एक नंबर का होगा और आपको मिलेंगे 120 मिनट्स। तो दोस्तों एग्जाम पेपर में जो आपके प्रश्न होंगे वो सभी बहुविकल्पीय प्रकार के यानी कि ऑप्शनल टाइप होंगे और सभी प्रश्न के अंक समान होंगे। परीक्षा में न्यूनतम निर्धारण उत्तीर्णांक अंक 40% है। दोस्तों आपको कम से कम एग्जाम में 40% अंक लाना अनिवार्य है, यानी कि 120 का 40% 48 मार्क्स लाना अनिवार्य होगा। अगर आप इससे कम मार्क्स लाते हैं तो आप नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होंगे। अब बात करते हैं इसके सिलेबस की। तो दोस्तों जो इसका सिलेबस है, सामान्य ज्ञान का जो सिलेबस है जिसमें इतिहास, कला, संस्कृति, साहित्यिक परंपराएं एवं विरासत आएगा। तो इसका फर्स्ट जो टॉपिक है वो रहेगा राजस्थान का इतिहास के प्रमुख स्रोत, जिसमें आपको साहित्यिक स्रोत पढ़ने होंगे। नेक्स्ट आपका आएगा साहित्य राजस्थान की प्रमुख प्रागैतिहासिक सभ्यताएं, जिसमें आहड़, गणेश्वर, कालीबंगा आदि की सभ्यताएं आपको पढ़नी होंगी। नेक्स्ट आपका आएगा राजस्थान के राज प्रमुख राजवंश एवं उनकी उपलब्धियां। अब जो राजवंश है वो कौन कौन से हैं? राजवंश जैसे मेवाड़, मारवाड़ आदि आपको पढ़ना होगा। नेक्स्ट आपका रहेगा मुगल राजपूत संबंध, जिसमें आपको महाराणा प्रताप, राव चंद्रसेन आदि के बारे, बारे में पढ़ना होगा। नेक्स्ट स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषताएं। अब दोस्तों जो स्थापत्य कला है, पत्थर से बनी मीनारें, वास्तुकला, ये सभी स्थापत्य कला में आती है। इनमें आपका रहेगा महल, बावड़ियां, दुर्ग आदि के बारे में आपको इनमें पढ़ना होगा।
नेक्स्ट, महत्वपूर्ण किले, स्मारक एवं रचनाएं। नेक्स्ट, राजस्थान के धार्मिक आंदोलन एवं लोक देवी देवता। धार्मिक आंदोलन के बारे में आपको पढ़ना होगा, लोक देवी देवताओं के बारे में पढ़ना होगा। नेक्स्ट, राजस्थान की प्रमुख चित्रकलाएं एवं शैलियां, हस्तशिल्प। चित्रकला के बारे में आपको पढ़ना होगा, हस्तशिल्प, हैंडीक्राफ्ट के बारे में आपको पढ़ना होगा। नेक्स्ट, राजस्थानी राजस्थानी भाषा एवं साहित्य की प्रमुख कृतियां, क्षेत्रीय बोलियां। नेक्स्ट, मेले त्योहार, लोक संगीत, लोकवाद्य एवं आभूषण। नेक्स्ट, राजस्थानी संस्कृति, परंपरा एवं विरासत। परंपरा विरासत के बारे में आपको पढ़ना होगा। नेक्स्ट, महत्वपूर्ण ऐतिहासिक पर्यटन स्थल। पर्यटन स्थल के बारे में आपको पढ़ना होगा। राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व, प्रमुख व्यक्तित्व के बारे में आपको पढ़ना होगा। राजस्थान की रियासतें एवं ब्रिटिश संधियां अठारह सौ सत्तावन के जन आंदोलन के बारे में आपको पढ़ना होगा। कृषक जनजाति आंदोलन, प्रजामंडल आंदोलन। नेक्स्ट, राजस्थान का एकीकरण, राजस्थान का नेक्स्ट राज नेक्स्ट राजस्थान का राजनीतिक एवं विकास महिलाओं के विशेष संदर्भ में। अब दोस्तों राजस्थान का भूगोल आता है। अब राजस्थान के भूगोल में आपको कौन कौन से टॉपिक करके चलने हैं देख लेते हैं। तो फर्स्ट हमारा रहेगा स्थिति एवं विस्तार। नेक्स्ट मुख्य भौतिक विभाग, मरुस्थलीय प्रदेश, अरावली पर्वतीय प्रदेश, मैदानी प्रदेश, पठारी प्रदेश। नेक्स्ट अपवाह तंत्र, जलवायु, मृदा यानी कि मिट्टी, प्राकृतिक वनस्पति, वन एवं वन्यजीव संरक्षण, पर्यावरणीय एवं पारिस्थितिकीय मुद्दे, मरुस्थलीकरण, कृषि, जलवायु प्रदेश एवं प्रमुख फसलें। नेक्स्ट पशुधन। पशुधन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है दोस्तों टॉपिक। ये जो पशुधन है वो आपको बहुत अच्छे से पढ़ के चलना है। क्यों? क्योंकि जो ये भर्ती है वो पशुधन सहायक भर्ती है, इसलिए आपको जो पशुधन टॉपिक है वो बहुत अच्छे से पढ़ना है। इसमें से बहुत ही क्वेश्चन आपके बनने की संभावना है। नेक्स्ट बहुउद्देशीय परियोजनाएं। नेक्स्ट सिंचाई परियोजनाएं। इसके बाद आपका रहेगा जल संरक्षण, परिवहन, खनिज संपदाएं। ये आपके रहने वाले हैं राजस्थान भूगोल के टॉपिक। अब दोस्तों जो पार्ट बी है उसमें आपका कौन कौन से टॉपिक रहने वाले हैं देख लेते हैं। तो फर्स्ट टॉपिक आपका रहेगा इंट्रोडक्टरी वेटरनरी एनाटॉमी यानी कि पशु चिकित्सा एनाटॉमी। नेक्स्ट आपका रहेगा introductory veterinary physiology and biochemistry, पशु चिकित्सा शरीर क्रिया विज्ञान या जैव रसायन विज्ञान से आपके रिलेटेड इसमें प्रश्न बनेंगे। नेक्स्ट आपका रहेगा एनिमल हस्बेंड्री एक्सटेंशन यानी कि पशुपाल विस्तार। इसके बाद आपका रहेगा इंट्रोडक्टरी वेटरिनरी मेडिसिन यानी कि पशु चिकित्सा। इसके बाद आपका रहेगा नेक्स्ट माइनर वेटरिनरी सर्जरी, पशु चिकित्सा सर्जरी।
इसके बाद दोस्तों आपका रहने वाला है टॉपिक इंट्रोडक्टरी एनिमल न्यूट्रिशन, यानी कि पशु पशुओं को जो पोषण दिया जाता है वो। उसके बाद आपका रहेगा इंट्रोडक्टरी एनिमल मैनेजमेंट, पशु प्रबंधन, introductory animal breeding and genetics, पशु प्रजनन व आनुवांशिकी। नेक्स्ट इंट्रोडक्टरी एनिमल रिप्रोडक्शन, पशु प्रजनन। नेक्स्ट इंट्रोडक्टरी वेटरिनरी फार्मोलॉजी, इसके बाद आपका रहेगा इंट्रोडक्टरी वेटरिनरी फार्मोलॉजी, यानी कि पशु चिकित्सा व औषध विज्ञान। तो दोस्तों ये टॉपिक आपके रहने वाले हैं पशुधन सहायक भर्ती के अंदर आपके ये सारे टॉपिक आएंगे। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में ही बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें और सभी दोस्तों में शेयर कर दें ताकि भर्तियों से रिलेटेड सभी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ सके। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।